मंडे के बाले चौक शेत्र की अराधया देबता बिठु नारायन के मंदिर से लेथी रात को चोर देबता के मंदिर में रखी तिजोरी को दिवार तोड कर उड़ा ले। वहीं दोसरी तरफ अरादेदेव बिठु नारायन के कारदार वो देवालो इस घटना को लेकर सदमे में हैं। देवता के पुजारी ने कहा कि देर रात को देवता के मंदिर की दिवार ठेक थी लेकिन जब स्थानियों लोग मंदिर में माथा टेकने गए तो वहां लोगों ने दिवार को टूटी हुई पाया जिसकी सूचना पुलिस को दी गई शिकायत मिलते ही बाली चौक की पुलिस जांच में जुटके ये पुलिस को मंदिर से कुछ ही दूरी पर खाली ती जोरी मिली है जिसका ताला पत्थर से तोड़ा गया था मंडी S.P. गुर्देव चेंच शर्मा ने कहा कि पुलिस केहनता से मामले की जांच कर रही है उन्होंने कहा कि पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और घटना के अन्य पहलों पर गंपीरता से जांच की जा रही है थाची में बिठू नारायन मंदिर के वहां के एराद को एक कोई मंदिर के अंदर गुसने की रपोर्ट पुलिस के पास परापत होई है और पुलिस ने इसमें F.I.R. दर्ज कर ली है और जहांच पर यह पाया गया कि जो मंदिर के अंदर पर जो गल्ला था उसको जो है कोई जंगल में कोई डियोट सो मीटर दूरी पर पुलिस ना परामत किया है मंदिर कमेटी ने गल्ले को 22 तारी कोई खोला था और उसके बाद से वहां मेला भी था और मेले के बाद एक्जक्ट अमाउंट का फता नहीं चल पाया कि उसमें कितना अंदर था और पुलिस जो है आसपास के इतने भी लोग हैं उनसे पूश्टाच कर रही है और संदिक जो व्यक्ति हैं उनसे भी पूश्टाच की जा रही है अडिशनास की मंडी को भी इस जाच के लिए वहां के थाची बेजा गया है